नमस्कार, आप देख रहे हैं EasyShiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान और आज हम बात करने वाले हैं IPPB recruitment के बारे में। India Post Payments Bank scale officer के ग्रेड के तहत आयुक्त उम्मीदवारों को सहायक प्रबंधक के रूप में नियुक्त करने के लिए IPPB सहायक प्रबंधन भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाता है। इच्छुक उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। IPPB पात्रता मानकों को पूरा करने वाले उम्मीदवारों के पास उक्त भर्ती के लिए online आवेदन करने की गुंजाइश होती है। Vacancies, post vacancies and eligibility. Chief technology officer 1, BTech और इक्विवेलेंट फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। इसके अलावा स्केल 1 ऑफिसर जिसकी नियुक्ति के लिए 671 सीट्स हैं। Chief executive and managing director 1, scale 2 and 3 officers जिसके लिए टोटल सीट्स हैं 1077। Corporate roles 24। Scale 4th and 5th officers total seats हैं 12। स्केल 7 ऑफिसर्स टोटल सीट्स हैं 5। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज, इस एग्जाम को देने के लिए मैक्सिमम एज लिमिट है 30 साल और मिनिमम एज लिमिट है 20 साल। कैंडिडेट्स को ग्रेजुएट होना बहुत जरूरी है किसी भी डिसिप्लिन में और किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से या फिर किसी गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन और यूजीसी से। इस एग्जाम को देने के लिए आपकी नागरिकता भारतीय होना बहुत जरूरी है। इसके अलावा आप नेपाल, भूटान या फिर तिब्बत के सब्जेक्ट हो सकते हैं या फिर एक रेफ्यूजी जो कि India में 1 जनवरी 1962 से पहले सेटल होने के इरादे से आया हो, या फिर वो इंसान जो कि इंडियन ओरिजिन का है जो कि माइग्रेट होकर आया है Pakistan, Bhutan, Burma, Sri Lanka, Eastern African countries जैसे कि Kenya, Uganda, United Republic of Tanzania, Malawi, Zaire, Ethiopia, Vietnam, जो कि India में सेटल होने के इरादे से आया हो। अब जानते हैं कि आखिर इस एग्जाम के लिए आवेदन कैसे करें। सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक पर क्लिक कीजिए जो कि हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जो कि आपको डायरेक्ट करेगा एप्लीकेशन पैनल पर IPPB असिस्टेंट मैनेजर के लिए। दूसरा स्टेप, उस डिजायर्ड सेक्शन में एंटर कीजिए अपनी सारी वैलिड डिटेल्स, इंफॉर्मेशंस जो भी आपसे पूछी जाएगी। जब ऐसा हो जाए तो सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। एक प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको आपकी ईमेल पर भेजा जाएगा। आपको उसको नोट करके अपने पास सुरक्षित रख लेना है। बहुत ही ध्यान से एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कीजिए। सारी डिटेल्स का करेक्ट होना बहुत जरूरी है। उसके बाद अपलोड कीजिए स्कैन्ड कॉपीज अपने सिग्नेचर और फोटोग्राफ की, जो कि आपको प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में ही भरना होगा, यानी कि आपको उसी साइज और उसी पिक्सल्स में फोटोग्राफ और सिग्नेचर सबमिट करना चाहिए। पूरा फॉर्म अच्छे से चेक करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कीजिए। अब आपके पास पेमेंट मेथड का पैनल खुल जाएगा। जो भी अवेलेबल गेटवेज हैं उनके थ्रू आप अपनी पेमेंट मेथड को पूरा कर सकते हैं।
ये सारे स्टेप्स पूरे होने के बाद आपको एक ई रिसीट जनरेट की जाएगी। आपको उसकी हार्ड कॉपी अपने पास रखनी है और उसको फ्यूचर के रेफरेंस के लिए संभाल कर रखना है। कैटेगरी और फीस, एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी के लिए इसकी फीस है डेढ़ सौ रुपए, जबकि अन्य सभी वर्गों के लिए इसकी फीस है सात सौ रुपए। हम आशा करते हैं कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल EasyShiksha को। साथ ही हमें कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि आप अगली वीडियोस कौन से टॉपिक पर देखना चाहेंगे। धन्यवाद।